हेलो फ्रेंट्स वीडियो सुरू करने से पहले हमारे यूट्यूब चैनल वीटेन लिमिटेड इन्फॉर्मेशन को सब्सक्राइब कर लीजिए लाल कलर का बटन है उसको दबा दीजिए और बैल आइकन को दबा दीजिए जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पह बनाना तो इस वीडियो को पूरा देखना यह वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी तो वीडियो को पूरा देखना मैं प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दूंगा फ्रेंट्स मैं कुछ गिपवे करने वाला हूं क्योंकि मेरे 1000 सब्सक्राइबर्स पूरे हो चुके हैं तो फ् फ्रेंट्स हमें यह करना है हमें अपने डॉक को हेल्थी कैसे बनाएं कॉमेंट में भी बहुत सारे एकोसन आ रहे थे वैसे पूछे गेते मेरे से तो पहले हमें उसकी नी मजबूत करनी पड़ेगी जैसा कि आप कोई मकान बनाते हो तो उसकी नी बहुत जरूरी है तो उस सुरुआत करते हैं पहली बात तो यह यह जब भी आप डोग खरीदें 35 डेस से उपर खरीदें 35 डेस 30 डेस से उपर खरीदना चाहे 31 डेस का हो हमेशा हैवी बोन का बच्चा खरीदना क्योंकि उसमें आपको ज़्यादा पैसे इंवेस्ट नहीं करने पड़ेंगे उसके हे जब यह से 30 डेस से उपर ही लेना फिर आप फ्रेंड्स उसको एक स्टार्टर आता है किसी भी कंपनी का ड्रूल्स पैडिगरी रोल कैनन पहुत सारी कंपनीों का स्टार्टर आता आप उसको वह देना चालू कीजिए क्योंकि जो पपी की एक वह एज होती है ना जो 30 डेस स सकते हो 6 महिने तक की पपी को तो आपको स्टार्टर देना तो स्टार्टर क्या करता है उसको बॉडिवेट गेन करता है जैसा कि सप्लिमेंट आते मैं के लिए मसल बाद ऐसा ही उसके लिए एक तरह से सप्लिमेंट साही है उसका पैडिगरी स्टार्टर है किसी भी कंपनी क स्टार्टर ले लिजिए डूल्स किसी का भी तो आपको छह मैने तक उसको वो देना है अगर वो नहीं खा पा रहा तो आपको उसको पानी में फुला देना है और फ्रेंस पहली बात कभी भी बच्चे को दूद मत देना पपी को और यह डौक को दूद कभी मत देना यह आप अगर में लसी है दही है तो उसमें उसको भीगो दीजे 15-20 मिनट पहले या फिर आप पानी में भीगो दीजे 15-20 मिनट पहले तो एकदम नरम हो जाएगी फिल एकदम सौफ्ट उसको पीज दीजिए आप किसी में चमत से उसको नहीं तो आप ऐसी दे दे यह वो खाने जा तो हमेशा दुबा से खाना मलब नई फीड फ्रेस फीड देनी है कई बार ऐसा होता है आपने बढ़ दिया जादा खाना उसने कम खाया छोड़ दिया और आपने फिर वही दे दिया ऐसा नहीं करना है क्योंकि खाने में सर फिर किटानू आ जाते हैं तो फ्रेंस आपको बिल्कुल step by step follow करना है आपको हमेशा fresh feed देनी है जितनी भी आप time उसको feed दो जब भी आप कोई packet लोगे कोई भी feed लोगे तो उसके पीछे mention होता है कि आपको कैसे क्या कितने dog को कितना weight है कितनी feed देनी है तो उसकी चिंता आप बिल्कुल मत कीजिए feed के पीछे देख लीजिए जो भी उसने mention करा हूँ उस हिसाब से आप अपनी feed डालिए अपने पपी को और friends बिल्कुल step by step उसको follow करना उसकी feed जो mention होती है feeding time और बिल्कुल थोड़ी थोड़ी quantity में उसको देना है जिससे वह digest कर ले मला ऐसा होता आपने ज्यादा दे दिया उसने शौक शौक में खा भी लिया उसको अच्छी feed मिल गई लेकिन फिर वह बाद में potty कर देता शब निकाल देता है तो उसको इतना देना है digest हो और time to time potty भी करे वह और friends अगर आप starter के साथ उसको calcium और multivitamize द egg sorry egg अगर add कर सकते हो तो बहुत बढ़िया उसको white portion देना yellow portion निकाल देना क्योंकि वह fat डालता है तो मैं fat नहीं डालना है उसको healthy बनाना है तो आप white portion दीजिए अगर egg देना चाहते हो लेकिन आप उसको अभी उसकी puppy है जो उसको मास होता है meet मत दीजिए नहीं पपी को अभ time feed दे सकते हो तो बहुत बढ़िया आप उसको घर का भी खाना दे सकते हो अगर बहुत से बंदें ऐसा है जो बिल्कुल भी अफॉर्ड नहीं कर पाते फीड को इतना costly आती है भाई मैं भी जानता हूं आप भी जानते हो तो आप उसको घर का खाना दीजिए मगर दूद और सबजी बिल्कुल मत दीजिए आप उसको रोटी दीजिए चाबल दीजिए वेजिटेवल्स जो नॉर्मल होते हैं वो दे दीजिए फलफरूर दे दीजिए अगर आप उसके साथ अगर कैल्सियम और मल्टी मिटामिन्स एड कर दोगे न तो फ्रेंस तो आपको बिल्कुल की जरूरत नहीं पड़ेगा आपका नॉर्मल भी डॉग ग्रो कर जाएगा क्योंकि मैं यह डाइड रहें क्योंकि जो गाउं में बंदे रहते हैं वो उनके पास नहीं होती पैट्स आप नहीं कर पाते फीड तो वो इसको फॉलो करके अपने डॉग को हेल्थी भी बना सकत आपको जिंदी बर देने जब तक वो जिडा है जो आपको अपने डॉग को आपको मल्ति विटामिन जरूर ही देने हैं क्योंकि वो आपका एक plus point है बाद में जाके जब वो बूरा सा हो जाएगा तो उसको इतनी दिक्कत आएगी नहीं और फ्रेंस जब आपका डॉक 6 महीने या एक साल से उपर हो जाए तो आप उसको meet देने start कर सकते हो meet कोई वेकार चीज नहीं है यार बहुत से कहते हैं कि भाई नहीं वो काटने लगा ऐसा कुछ नहीं है meet बड़िया चीज आप दे सकते हो जो दे सकते हैं वो बड़िया नहीं दे सकते हैं तो कोई बात नी भी आप normal feed दे दीजिए मैं आपको बता दूँ एक pure pet feed है जो सबसे सस्ती है पूरी feed में सबसे सस्ती आप वो ट्राइ करिए वो भी अच्छी है ठीक ठाक मला उसको घर से काने से तो प्लस पॉंट दे जाएगी उसमें multivitamins और calcium एड़ कर दोगे तो वो और प्लस पॉंट दे जाएगी तो मैं friends उसमें अगर आप egg एड़ कर दो white portion जो उसका है तो वो भी बहुत अच्छा प्लस पॉंट आपको दे सकती है ये diet अपने dog पर जरूर फॉलो करके देखना और मेरे को comment में जरूर बताना क्योंकि friends पेड़ एक दिन में आपने कल पेड़ लगा और परसो आप बोलो वो फल नहीं दे रहा तो friends ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं होता आप ये diet फॉलो कीजिए one month में आपको फर्क दिखने लगेंगे friends मैं आपको एक और चीज बता दू जो भी feed आप ट्राई कर रहे हो ऐसा नहीं है भाई आपको वही feed ट्राई करती रहनी है उसने भी नहीं दिया तो royal canine तो करेगी करेगी कोई ना कोई feed तो उसको suit करेगी और devorming is most important अगर आपको अपना dog healthy बनाना है तो क्योंकि अगर आप devorming नहीं करोगे तो आप कितने भी महंगी से महंगी feed दे दो आपका dog healthy नहीं होगा और आपको अपने dog को दूद भी नहीं देना है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो comment करना, subscribe कर देना हमारे चैनल को like का button जरूर दबा देना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करना तो thanks for watching please subscribe my channel